नमस्कार दोस्तों, टारगेट एम सभी के एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से एम्स के द्वारा भर्ती विज्ञापन आ चुका है। दो अलग अलग भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है दोस्तों, दोनों में अलग अलग पोस्ट शामिल हैं। इसमें lab technician, साथ में स्टाफ नर्स और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए भी पोस्ट शामिल है, साथ में अदर कई पोस्ट शामिल हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आप दोस्तों हमारे Telegram Channel भी में जुड़ सकते हैं, वहां से आपको नोटिफिकेशन का पीडीएफ और एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। दोनों भर्ती विज्ञापन में दोस्तों आपको ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा, उसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म की ज़रूरत पड़ेगी। एप्लीकेशन फॉर्म दोस्तों आप Telegram Channel से इजी तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे और Telegram Channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन हो पाएंगे। साथ में दोस्तों अगर आप लैब टेक्नीशियन के लिए तैयारी कर रहे हैं, डी एस एस बी के लिए दोस्तों आप तैयारी कर रहे हैं या फिर इसरो के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए दोस्तों हमारे पास प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है। टोटल आपको दोस्तों थर्टी प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, उसके लिए मात्र आपको वन फिफ्टी रुपये पे करना होगा। इसमें दोस्तों स्टेट गवर्नमेंट साथ में सेंट्रल गवर्नमेंट की भी पेपर शामिल है, डी एस एस बी के पेपर आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको चाहिए तो व्हाट्सएप पे संपर्क करें, WhatsApp number double eight two one nine six two seven seven nine, इस नंबर पे दोस्तों आप संपर्क कर सकते हैं। आपको ये प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा और ये नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी मिल जाएगा, साथ में Telegram Channel का भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की और सबसे पहले दोस्तों हम स्टाफ नर्स के लिए बात करेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, All India Institute of Medical Science Jodhpur से भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। एम्स जोधपुर से आठ अगस्त दो हज़ार आठ सॉरी तेईस को भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। और दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन प्रोजेक्ट बेसिस पे जारी हुआ, आपको इसमें कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्टिंग दी जाएगी। अब इसमें हम बात कर लेते हैं न पोस्ट की। तो पहला जो पोस्ट है वो सीनियर रिसर्च फेलो के लिए रहने वाला है, नंबर ऑफ पोस्ट एक ही शामिल है। और दोस्तों इसमें क्वालिफिकेशन में आपसे एमएससी आपके पास होना चाहिए लाइफ साइंस में, या फिर आपके पास MA social worker sorry social science से है, master in social worker MSW आपके पास होना ज़रूरी है। और forty one thousand per month आपको सैलरी दी जाएगी। थर्टी इयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है, साथ में आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। हम नेक्स्ट पोस्ट की बात करेंगे तो data entry operator के लिए रहने वाला ग्रेड बी का ये पोस्ट रहने वाला है। नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है और आपके पास दोस्तों इसमें ट्वेल्थ पास कंप्लीट होना चाहिए, साथ में कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपके पास डिग्री या डिप्लोमा होना ज़रूरी है। अठारह हज़ार रुपये फिक्स आपको सैलरी दी जाएगी। ट्वेंटी एट ईयर्स आपको इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें दोस्तों तो थर्ड नंबर पे आप देख सकते हैं जूनियर नर्स के लिए रहने वाला है। नंबर ऑफ पोस्ट चार शामिल है इसमें और क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपके पास ट्वेल्थ पास, साथ में certificate in GNM, GNM का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए दोस्तों आपके पास, या फिर आपके पास इसी फील्ड में डिग्री का कोर्स कंप्लीट है, बीएससी नर्सिंग आपके पास कंप्लीट है, तब भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। अठारह हज़ार रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। ट्वेंटी एट ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। अब दोस्तों इसमें हम देख लेते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई दोस्तों आपको ऑफलाइन के माध्यम से ही करना होगा। इसमें आपको बताया जा रहा है all candidate should submit the filled application in the prescribe format and biodata on the day of walk in interview. दोस्तों आपको डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू में शामिल होना होगा अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। और आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ क्या-क्या ले जाना है तो वो देख लेते हैं। इसमें आपको बताया जा रहा है walk in interview along with all relevant original document. आपको दोस्तों ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना होगा, साथ में one set self attested photocopy of document. दोस्तों आपको वन सेट सेल्फ अटेस्टेड करके फोटोकॉपी लेके जाना होगा सभी डॉक्यूमेंट के regarding age, qualification and relevant experience. अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप वो भी लेके जा सकते हैं। आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट भी लेके जाना होगा, साथ में एक सेट फोटोकॉपी करके सेल्फ अटेस्टेड भी आपको लेके जाना होगा अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। और सुबह नौ बजे दोस्तों आपको रिपोर्टिंग करना हो। आपका जो रिपोर्टिंग करने का एड्रेस है वो भी आपको बताया जा रहा है। Recruitment section, second floor, medical college building, AIIMS, All India Institute of Medical Science, Jodhpur में दोस्तों आपका ये इंटरव्यू होगा बाईस आठ दो हज़ार तेईस को। अब दोस्तों हम इसमें आपको बता देते हैं एप्लीकेशन फॉर्म आप कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो एप्लीकेशन फॉर्म दोस्तों आपको इसी पीडीएफ पे मिल जाएगा। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है दोस्तों, इसको आप फिल करके और जितने भी इसमें रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट अटैच करना है वो उसको अटैच करके सेल्फ अटेस्टेड करके आपको इंटरव्यू में शामिल होना होगा। और इसमें आपको बताया जा रहा है आपको क्या-क्या लगने वाला है। आपको फ़ोटो भी इसमें अटैच करना होगा, साथ में अपना क्वालिफिकेशन, अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप उसको भी लेके जा सकते हैं। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं लैब टेक्नीशियन के लिए। तो उसके लिए दूसरा नोटिफिकेशन जारी किया गया है तो उसको देख लेते हैं। तो दोस्तों ये लैब टेक्नीशियन के लिए Official Notification जारी किया गया है। ये भी एम्स जोधपुर से जारी हुआ है और सेम डे को ये भी जारी हुआ है आठ आठ दो हज़ार तेईस, आठ अगस्त को। और दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन भी प्रोजेक्ट बेसिस पे जारी हुआ है। आपको इसमें भी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्टिंग दी जाएगी। हम डायरेक्टली दोस्तों देख लेते हैं पोस्ट और क्वालिफिकेशन क्या मांगा जा रहा है। तो देख सकते हैं दोस्तों लैब टेक्नीशियन के लिए पोस्ट है, नंबर ऑफ पोस्ट दो शामिल है। बात करें क्वालिफिकेशन की तो आपसे ट्वेल्थ पास मांगा जा रहा है, साइंस सब्जेक्ट से होना चाहिए। साथ में टू इयर्स का आपके पास diploma in medical laboratory technician में होना चाहिए, या फिर दोस्तों अगर आपके पास BSc in medical laboratory आपके पास दोस्तों बीएमएलटी का कोर्स कंप्लीट है तब भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। अठारह हज़ार रुपये फिक्स आपको इसमें सैलरी दी जाएगी और थर्टी इयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। और साथ में दोस्तों आपको इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। और दोस्तों इसमें रिसर्च असिस्टेंट के लिए भी पोस्ट शामिल है, नंबर ऑफ पोस्ट एक है। आपसे इसमें master degree in life science में होना चाहिए आपके पास, तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। Thirty one thousand per month आपको सैलरी दी जाएगी। और दोस्तों इसमें बात कर लेते हैं आपको अप्लाई करने के लिए, तो अप्लाई आपको सेम डायरेक्टली इंटरव्यू में शामिल होना होगा। आपको बताया जा रहा all candidate should submit the filled application in the prescribe format and biodata on the day of walk in interview. Directly दोस्तों आपको इंटरव्यू में शामिल होना होगा, अपने सारे डॉक्यूमेंट लेके, साथ में एप्लीकेशन फॉर्म लेके उस आपको वहाँ पे प्रेजेंट होना होगा। और वन सेट आपको फ़ोटोकॉपी और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी लेके जाना है। ये आपको डेट बताया जा रहा है। लैब टेक्नीशियन और रिसर्च असिस्टेंट के लिए आपको उन्नीस आठ दो हज़ार तेईस को इंटरव्यू में शामिल होना है। सुबह नौ बजे दोस्तों आपको रिपोर्टिंग करना होगा। एड्रेस देख लेते हैं तो एड्रेस आपका सेम रहने वाला है। Recruitment section, second floor, medical college building, AIIMS, All India Institute of Medical Science, Jodhpur में ही दोस्तों आपका ये इंटरव्यू होगा। लैब टेक्नीशियन के लिए भी और स्टाफ नर्स के लिए, दोनों के लिए समय और आपका जो डेट है वो अलग-अलग रखा गया है। तो आप ये पीडीएफ डाउनलोड करके देख लीजिएगा, मैं आपको बता भी चुका हूँ। और अगर आपको दोस्तों लैब टेक्नीशियन का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर चाहिए तो व्हाट्सएप पे संपर्क करें। टोटल आपको तीस प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, उसके लिए मात्र आपको वन फिफ्टी रुपये पे करना होगा। इसमें दोस्तों सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट के पेपर शामिल हैं, दोनों पेपर आपको मिल जाएंगे मात्र वन फिफ्टी रुपये में। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और Telegram Channel का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ में व्हाट्सएप नंबर भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.